देखो, अगर आप nios में Revised Marksheet के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो Revised Marksheet अपने घर पर कैसे मंगा सकते हो, इस वीडियो में हम देखेंगे। और Revised Marksheet किनको ज़रूरत पड़ती है मंगाने की, यानी कि कौन से स्टूडेंट्स Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कौन से स्टूडेंट्स Revised Marksheet के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे। और Revised Marksheet मंगाने की फ़ीस कितनी है, By Post मंगाओगे तो कितना फ़ीस लगेगा और By Hand अगर आप ऑर्डर करोगे तो कितना फ़ीस लगेगा, ये चीज़ यहाँ पे हम समझेंगे। और Revised Marksheet आपके घर पर कितने दिनों में मिल जाएगी, यानी कि आपके घर पर कितने दिनों में आ जाएगा, या फिर अगर आप By Hand ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो कितने दिन में आप लोग रिसीविंग लोगे उसकी, कितने दिनों में रिसीविंग आपको मिलेगी, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो यहाँ पर चलते हैं। सबसे पहले आपको देखो Revised Marksheet के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन करके अपने डैशबोर्ड में आना होगा। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, सिंपली आपको इस पर क्लिक करके अपना लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करके आपको अपने डैशबोर्ड में आ जाना है। तो हम डैशबोर्ड में आ चुके हैं और यहीं से हम अभी Revised Marksheet के लिए अप्लाई करेंगे। अब देखो Revised Marksheet के लिए किनको ज़रूरत पड़ती है, अप्लाई करने की ज़रूरत किनको पड़ती है और कौन से स्टूडेंट्स Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कौन से स्टूडेंट्स Revised Marksheet के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर हम ये भी जानेंगे कि अगर आपने Revised Marksheet के लिए अप्लाई किया था और अगर आपका Revised Marksheet का स्टेटस अभी भी पेंडिंग हो रहा है तो उस केस में आपको क्या करना है, कैसे आपको Revised Marksheet आपको मिलेगी, या फिर आपने गलत अप्लाई कर लिया है तो रिफंड आपको कैसे मिलेगा, ये चीज़ यहाँ पे हम समझने वाले हैं। तो देखो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि Revised Marksheet की ज़रूरत किनको पड़ती है और कौन से स्टूडेंट्स Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो देखो अगर आपने अपने Marksheet में Name चेंज करवाया है या Father Name चेंज करवाया है या फिर आपने Mother Name चेंज करवाया है या एड्रेस आपने चेंज करवाया है, ठीक है, या फिर आपने डेट ऑफ बर्थ अपना चेंज करवाया है या फिर आपने अपना जो है Passing Year चेंज करवाया है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि अगर आपने Marksheet में किसी भी तरीके का करेक्शन करवाया है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Father Name हो गया, Mother Name हो गया, आपका खुद का नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, Passing Year हो गया, कुछ भी अगर आपने करेक्शन के लिए अप्लाई किए हो तो उस केस में आपको Revised Marksheet के लिए अप्लाई करना ही होगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखो खुद मान के चलो कि अगर आपने डेट ऑफ बर्थ के करेक्शन के लिए अप्लाई किए हो तो उस केस में जो आपके पास ओरिजिनल वाली पहले जो Marksheet आपको मिली हुई है वो अब आपके कोई काम का नहीं है, क्योंकि उस पर आप लोग का जो डेट ऑफ बर्थ होगा वो गलत होगा। तो उस केस में आपको ज़रूरत पड़ेगी दूसरी Marksheet की, जिसे आपको कहते हैं कि Revised Marksheet को आपको अप्लाई करना होगा। तो Revised Marksheet को कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया है। अगर आपने कोई भी किसी भी तरीके की Marksheet में कोई करेक्शन करवाया है तो उस केस में आपको Revised Marksheet apply करना ही होगा।
ठीक है, मैंडेटरी है, आपको ऑप्शनल नहीं है। और एक और चीज़ कि Revised Marksheet के लिए जब आप अप्लाई करोगे तो Revised Marksheet के लिए अप्लाई करने के बाद आपके पास जो ओल्ड वाला Marksheet है, चाहे वो ओरिजिनल है चाहे वो डुप्लीकेट है, आपको nios को उसे देना ही होगा, तब जाकर आप लोग की Revised Marksheet आपको मिलेगी। ठीक है, तो ये यहाँ पे जो मैंने आपको बताया, ये बताया है कि Revised Marksheet के लिए कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं कर सकते, ये भी देख लो। तो Revised Marksheet के लिए कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जिन्होंने ऑन डिमांड एग्ज़ाम दिया है, जिन्होंने इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम दिया है, या फिर जिन्होंने मतलब कि कोई और एक्टिविटी किया है Correction के अलावा, वो मतलब Revised Marksheet के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, इस चीज़ को ध्यान रखना। अब देखो Revised Marksheet के लिए अप्लाई आपको कैसे करना है, फ़ीस कितना लगेगा, कितने दिनों में आएगा और Marksheet आपको कहाँ पे भेजनी होती है, ये सब चीज़ यहाँ पे हम समझेंगे। तो Revised Marksheet को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको ई सर्विस वाले बॉक्स में अप्लाई पर आपको क्लिक करके वेबसाइट पे आना होगा और अप्लाई पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देखोगे तो आपको डॉक्यूमेंट चेंज में आपको एक ऑप्शन मिलेगा Revised Marksheet का, और रिवाइज पासिंग सर्टिफिकेट का भी मिल जाएगा, मासिंग वो माइग्रेशन सर्टिफिकेट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिल रहा है Revised Marksheet cum passing certificate, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद देखोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आप देखोगे तो आपको डॉक्यूमेंट्स टाइप में क्या सिलेक्ट है पहले से ही, Revised Marksheet cum passing certificate. ठीक है, यानी कि अभी जो आप लोग अप्लाई कर रहे हो Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर रहे हो। ठीक है, नोट में क्या दिया गया है तो नोट एक बार रीड कर लेते हैं, क्योंकि नोट जो होता है आप लोग के काम की चीज़ होती है। नोट दिया गया है, this e service facilities printing and providing upload updated marksheet cum passing certificate after a correction request by the learner through e service has been approved. The learner has to submit the original passing certificate to NIOS. क्या कह रहे हैं, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बोला है, ये जो Revised Marksheet है आप लोग के लिए जब आप Correction के लिए अप्लाई करोगे, Correction का अप्रूवल मिल जाएगा। जैसे कि एक उदाहरण समझो कि अगर आपने डेट ऑफ बर्थ Correction के लिए अप्लाई किए हो, डेट ऑफ बर्थ Correction आप लोग को अप्रूव हो गया है, उसके दो से तीन दिन बाद आपको अप्लाई करना है Revised Marksheet के लिए। अब यहाँ पर एक और चीज़ बोला है इन्होंने Marksheet को लेकर कि ओल्ड वाला जो आपके पास Marksheet है या जितने भी आपके सर्टिफिकेट है आपके पास, जैसे कि पासिंग सर्टिफिकेट हो गया, माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, प्रोविजनल सर्टिफिकेट हो गया, वो सारे आपको जमा कराने होंगे। हालांकि यहाँ पर सिर्फ आपको nios जो क्या करेगी, आपसे Marksheet मांगेगी, तब जाकर आप लोग की यहाँ पे Revised Marksheet आपको देगी हो। ठीक है, बिना आप लोग के वो Marksheet के Revised Marksheet नहीं देगी, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो यहाँ पर आप देखोगे तो Marksheet को मंगाने के लिए हमें ये डिलीवरी टाइप में सिलेक्ट करना होगा और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को By Post ऑप्शन मिलता है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को By Hand ऑप्शन मिलता है। रीज़न यहाँ पे समझ लो कि By Hand किनको मिलता है, By Post किनको मिलता है। देखो अगर आपका मतलब रीजनल सेंटर पास में है, जैसे कि अगर आप दिल्ली में रहते हो तो दिल्ली में जो है जो आप लोग का रीजनल सेंटर पड़ता है वो nios हेडक्वार्टर ही पड़ता है और वो नियर में ही है आपके, ठीक है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो उस केस में आपको By Hand का ऑप्शन नहीं मिलेगा, उस केस में आप लोग को By Post का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यानी कि अगर आपका रीजनल सेंटर पास में है तो उस केस में आपको By Hand का ऑप्शन मिलेगा, और अगर आपका रीजनल सेंटर बहुत दूर है, बहुत दूर से मतलब 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर दूर है, तो उस केस में आप लोग को क्या मिलेगा, By Post ऑप्शन मिलेगा। अब हमारा जो रीजनल सेंटर है पास में है तो हमारा जो यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है वो By Hand मिल रहा है। बाकी आप देख लेना कि आपका, आपको क्या मिल रहा है। By Hand में क्या होता है ना, तीस वो पचास रुपये कम लगते हैं फ़ीस, और By Post जब आप अप्लाई करोगे ना तो उस केस में पचास रुपये ज़्यादा फ़ीस लगेंगे, ठीक है, क्योंकि वो आपके घर पर आएगा फिर, क्यों वो जो आपके एरिया के पोस्टमैन होते हैं वो आपके घर पर लेके आएंगे, तो उसका जो फ़ीस होता है ये पचास रुपये ज़्यादा लेते हैं। अभी जो है हमें क्या करना है, जो हमें ऑप्शन मिल रहा है वो सिलेक्ट कर लेंगे। रोल नंबर यहाँ पे आया हुआ है, यहाँ पर देखोगे तो कोई डॉक्यूमेंट हमसे नहीं मांग रहे, क्योंकि ये ओल्ड स्टूडेंट्स है। जो न्यू स्टूडेंट्स है उनसे देखो हो सकता है कि डॉक्यूमेंट मांगे, तो डॉक्यूमेंट में आपको क्या अपलोड करना है मैं आपको बता देता हूँ। ऐसा नहीं है कि अलग से आपको पूछना है कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोलना है, हम डॉक्यूमेंट क्या अपलोड करें। तो डॉक्यूमेंट अगर आपको अपलोड करने के लिए कहेंगे तो आपको कुछ करना नहीं है, आपको सिंपली अपना आधार कार्ड का फ़ोटो खींच के अपलोड कर देना है। सिंपल है, आधार कार्ड की फ़ोटो खींचो और यहाँ पे अपलोड कर दो अगर आपसे ये बोल रहे कि डॉक्यूमेंट भी अपलोड करो। अब यहाँ पर आप देखो हमारे केस में ऐसा नहीं है, ठीक है, हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए नहीं बोल रहे। सीधा हम यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, पेमेंट मोड यानी कि पे नाउ पर क्लिक कर रहे हैं हम, और अब हमें फ़ीस पता चल जाएगा कि फ़ीस कितना है। तो Revised Marksheet मंगाने का जो फ़ीस है वो ढाई सौ रुपये है, और ये जो मैं आपको ढाई सौ रुपये बोल रहा हूँ ये By Hand का है, ठीक है। आ, अगर आप देखो बाई चांस अगर आप By Post को आपको ऑप्शन मिल रहा है, By Post आप मंगा रहे हो, तो उस केस में इसमें पचास रुपये और ऐड हो जाएंगे, क्योंकि By Post का जो चार्ज होता है वो पचास रुपये है, ठीक है। By Hand में क्या होगा ये भी समझते चलो, बाई है और By Post में तो आप समझ गए होंगे कि By Post में आप लोग की जो Revised Marksheet है वो आपके घर पर आएगी, लेकिन By Hand में क्या होगा कि आपको खुद जाना पड़ेगा रीजनल सेंटर जो कि आपके नियर बाई में होगा, वहाँ पर आपको खुद जाना होगा और वहाँ से आपको अपनी Revised Marksheet कलेक्ट करना होगा। अभी बताऊंगा कि कितने दिनों बाद आपको जाना होता है और कितने दिनों में By Post आपकी Revised Marksheet आती है। तो आपको फ़ीस मैंने बता दिया है। By Hand आप देखो By Hand apply करोगे Revised Marksheet तो उसका फ़ीस जो है ढाई सौ रुपये। अभी पेमेंट करोगे तो इसमें चार पाँच रुपये और ऐड भी हो जाएंगे, ठीक है, तो वो भी देख लेना। और अगर आप By Post ऑप्शन सेलेक्ट करके आप पर मंगाते हो Revised Marksheet तो उस केस में तीन सौ रुपये देने होंगे, ठीक है, तीन सौ रुपये आप लोग को यहाँ पे पे करने होंगे। फ़ीस मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पर हम ये जान लेते हैं कि ये कितने दिनों में आता है। तो देखो ये जो आप लोग की Revised Marksheet है वो आपको By Hand कितने दिनों में मिलेगी, सबसे पहले आप ये समझ लो। By Hand आपको मिलेगी एक महीने के अंदर। जैसे कि आज छब्बीस जुलाई है, आज अगर मैंने अप्लाई किया है तो मुझे Revised Marksheet by hand कब मिलेगा, यानी कि रीजनल सेंटर से कब मिलेगा, छब्बीस अगस्त को, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना।
और अगर आप देखो By Post का ऑप्शन सेलेक्ट करके मंगाते हो तो उस केस में आप लोग की Marksheet उतने ही डेट में आएगी, यानी कि 21 दिन से लेके एक महीने के बीच में आप लोग को वो By Post मिलेगा। उस केस में देखो Marksheet आप लोग की लेट भी हो जाती है, क्योंकि अगर आपका एड्रेस सही नहीं होगा तो उस केस में आप लोग की Marksheet जो है वापस घूम भी सकती है, फिर उसको आपको रीजनल सेंटर से ही लेना होगा जाके, ठीक है। तो जो समय लगता है मैंने आपको बता दिया है, जो प्रोसेस है वो बता दिया है। अब आप लोग चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। और इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है आपके मन में तो क्वेश्चन भी आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। बाकी देखो कोई दिक्कत आएगा तो मुझे बता देना। आप घर बैठे भी मंगा सकते हो और आपकी मर्जी है, अगर रीजनल सेंटर जाकर खुद से कलेक्ट करना चाहते हो तो कलेक्ट भी कर सकते हो। अब यहाँ पर देख लो कि आपको Marksheet कहाँ पे भेजना होगा। तो Marksheet आपको रीजनल सेंटर आपको nios जमा कराना होगा। देखो चाहे आप By Post ऑप्शन सेलेक्ट करके मंगा रहे हो Revised Marksheet, जब आपको अप्रूवल मिलेगा, जब आपका अप्रूवल मिलेगा, मैं आपको एक बार डैशबोर्ड में लेके चलता हूँ। तो जब आप लोग को अप्रूवल मिलेगा तो उसके बाद आप लोग को सबसे पहले तो ओरिजिनल Marksheet वो मांगेंगे। बिना ओरिजिनल Marksheet के वो आपको ये Revised Marksheet आपको देंगे ही नहीं। nios का रूल है, जो आप लोग के पास ओरिजिनल Marksheet है, हार्ड कॉपी जो होती है, वो आपको जमा कराना होगा, उसके बाद ही आप लोग को Revised Marksheet मिलेगी। और ऐसा मत समझना कि ओरिजिनल वाला हमारा Marksheet चला जाएगा तो जो Revised Marksheet आएगा वो वैलिड होगा कि नहीं होगा। देखो nios जो भी आपको प्रोवाइड करेगी, Revised Marksheet हो, Revise माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो, वो फुल वैलिड होगा, हर जगह वैलिड होगा, उसे कोई भी एक्सेप्टेंस लेने से यानी कि मना नहीं कर सकता, ठीक है। तो अप्रूवल के बाद आप लोग को सबसे पहले तो Marksheet भेजनी होगी। अब भेज कैसे सकते हो, तो आपको देखो भेजना कहाँ है सबसे पहले ये देख लो। तो भेजना होगा आपको आई कार्ड के पीछे देख लेना, बैक साइड पे आपको एड्रेस मिल जाएगा। ये देखोगे जैसे कि हमारे केस में ये एड्रेस दिया गया है, तो ये जो रीजनल सेंटर का एड्रेस दिया गया है, हमें यहीं पर अपनी Marksheet को ओरिजिनल वाली को भेजना होगा। जब हमारा Revised Marksheet जो अप्लाई किए अप्रूव होगा तो, ठीक है। वेरीफाइड अलग होता है, अप्रूवल अलग होता है। वेरीफाइड का मतलब होता है कि आपका जो आपने दिए हो उसे वेरीफाई कर लिया है। अप्रूवल का मतलब होता है कि आपका ऑर्डर एक्सेप्ट कर लिया गया है। तो वेरीफाई और अप्रूवल में भी आपको ध्यान रखना है। Marksheet आपको यहीं पर भेजना होगा, रीजनल सेंटर जो आप लोग के आईडी कार्ड पे प्रिंट होता है बैक साइड में, वहीं पर आपको भेजना होगा। और देखो बिना Marksheet भेजे आप लोग की ओरिजिनल Marksheet नहीं मिलेगी, यानी कि Revised Marksheet आपको नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। अब देखो एक स्टूडेंट्स है, ऐसा आपके साथ भी हो सकता है। देखो होता क्या है कि Revised Marksheet को अप्लाई करने के बाद Revised Marksheet जो है पेंडिंग में ही रहता है, ठीक है, या फिर वो जो होता है मतलब अप्रूवल ही नहीं मिलता है। जैसे कि एक स्टूडेंट्स है, मैं उनका दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे कि Revised Marksheet इन्होंने अप्लाई किया था कब और अप्रूवल, हालाँकि देखो अप्रूवल मिल गया है, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। देखो यहाँ पर इन्होंने अप्लाई कब किया था, ये देखो अप्लाई इन्होंने किया था छः बारह दो हज़ार बाईस को, यानी कि इन्होंने दिसंबर में अप्लाई किया था, छः महीने बाद इनको अप्रूवल मिला है। गलती क्या किया है देखो, इनको आपको आपको ऐसा गलती नहीं करना है। देखो Revised Marksheet अगर आपने कोई करेक्शन नहीं करवाए हो, उसके बाद आप लोग Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उसमें देखो आप लोग का समय जाने वाला है। उसमें आप लोग को कितना समय जाएगा, तो उसमें पाँच महीने छः महीने जाने वाले हैं अप्रूवल मिलने में। तो अगर आप देखो Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ध्यान रखना, अगर आप On Demand Exam के थ्रू अपने मार्क्स से इंक्री वो मतलब किए हो, इम्प्रूव किए हो, तो उस केस में भी आपको मैंने बोला है कि आपको Revised Marksheet के लिए अप्लाई करना होता है। रीज़न क्या है कि देखो जो ओल्ड वाले आपके मार्क्स हैं वो तो ऑलरेडी मतलब कि आपके हो गए हैं वो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये देखा गया है कि अगर आप देखो On Demand Exam देकर आ रहे हो, ठीक है, यानी कि On Demand Exam के थ्रू आप पास होके आ रहे हो, जैसे कि आपने अप्रैल मई 2023 सेशन में एग्ज़ाम दिया था, एक सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट में आप लटक गए, उस एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट में जिसमें आप लटके हुए उसका On Demand Exam दिए पास हो गए। तो उस केस में क्या करते थे स्टूडेंट्स काफ़ी सारे कि वो Revised Marksheet के लिए अप्लाई कर देते थे, जिसके कारण उनका जो Revised Marksheet का जो स्टेटस है वो अप्रूव ही नहीं होता था। और अभी भी आप लोग का अप्रूव नहीं होगा अगर आप ऐसा करोगे तो। इनका हो गया है और इनका वो होने में मैं बताया आपको कि छः महीने का समय लगा है, पूरा देखोगे तो जुलाई ख़त्म होने वाला है तब जाकर इनको अप्रूवल मिला है। अब ये चाहे तो अपनी मार्कशीट को, ये फ़ीस रिसिप्ट को ले जाकर अपने जो भी इनका रीजनल सेंटर है वहाँ पे दिखा के ये अपनी Revised Marksheet को कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये बोलेंगे कि आप ओरिजिनल वाली मार्कशीट हमें जमा कराओ तब देंगे, यानी कि जो भी इनको मार्कशीट इनको मिली है वो मार्कशीट ये जब तक जमा नहीं कराएंगे तब तक इनको नहीं देंगे ये, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो देखो Revised Marksheet में क्या है ना, आपको ध्यान रखना अप्लाई करते समय। बाईपास देखो, बाई बाई चांस देखो अगर आपने रॉन्गली मतलब अप्लाई कर दिया है तो रिफ़ंड के लिए अप्लाई तो आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि nios में रिफ़ंड के लिए कोई मतलब सुविधा है नहीं। लेकिन उनको एक लेटर देकर इस चीज़ को आप वेरीफाई करवा सकते हो और उसके बाद जो है ना आप लोग को दो महीने तीन महीने बाद जो है Revised Marksheet आपको मिल जाएगा, अगर आपने गलत गलती से भी मतलब अप्लाई कर दिया है तो, ठीक है। यानी कि अगर आपने Revised Marksheet अगर आपने कोई करेक्शन नहीं करवाया है तो भी आपने अप्लाई कर दिया है Revised Marksheet, तो उस केस में भी आपको अप्रूवल मिल जाएगा, आपकी Revised Marksheet मिल जाएगी। लेकिन उस केस में आपको एक एप्लीकेशन, रिटर्न एप्लीकेशन आपको nios हेडक्वार्टर यानी कि जो आपका रीजनल सेंटर है वहाँ पर जाकर जमा कराना होगा, तब जाकर ये जो है आप लोग की Revised Marksheet आपको मिलेगी, ठीक है। और मैं आपको बताऊँ Revised Marksheet लेने के लिए आपको वो मतलब जो ओल्ड वाली मार्कशीट है वो देना ही होता है, उसके बिना आप लोग की Revised Marksheet नहीं मिल सकती, इस चीज़ को ध्यान रखना। इसमें देखो सारी चीज़ें हमने बात कर ली है, कुछ रह गया हो तो आप मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में ही, आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा। और पर्सनली कांटेक्ट करना है तो इंस्टाग्राम पे आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी आपको चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप लोग उस लिंक पर क्लिक करके मेरा प्रोफाइल जाकर देख सकते हो और वहाँ पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी देखो कोई दिक्कत आएगा तो बता देना। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में इसी तरीके के अपडेट के साथ।